नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar में जिस दिन से नीतीश कुमार और भाजपा की ये सरकार बनी है, उसी दिन से लगभग दोनों पार्टियों के बीच गतिरोध अलग-अलग मुद्दों पर होता रहा है। कभी किसान बिल को लेकर, कभी चिराग पासवान को लेकर, कभी मंत्रिमंडल के विस्तार को लेकर। आज परिस्थितियां ऐसी है कि नीतीश कुमार के गृह विभाग पर कई बार भाजपा के अलग-अलग नेताओं ने टिप्पणी की है। जब पटना में इतना हाई प्रोफाइल मर्डर हो गया और उसके बाद अभी तक पुलिस को सुराग नहीं मिला है, तो भाजपा के लोगों ने नीतीश कुमार पर एक बार हमला करने का फिर से इसे मौका मानते हुए जबरदस्त हमला किया है। नीतीश कुमार भी एक्शन में है, लेकिन विपक्ष कहीं ना कहीं इस बात को लेकर अब अड़ गया है कि भाजपा और नीतीश कुमार के बीच रिश्ते पहले जैसे नहीं हैं और कभी भी सरकार गिर सकती है। इसके पीछे कहीं ना कहीं कुछ न हद तक भाजपा भी जिम्मेवार है। जहां एक तरफ नीतीश कुमार की सरकार और गृह मंत्रालय को लेकर नीतीश कुमार काफी मुस्तैद रहे हैं, वहीं इस बार की सरकार में उनकी पकड़ थोड़ी ढीली नजर आई है। भाजपा इसी का फायदा उठाते हुए नीतीश कुमार से गृह मंत्रालय को वापस देने की मांग भी कर चुकी है। अब भाजपा के अलग-अलग नेता, चाहे बांकीपुर के विधायक हों या भाजपा के Bihar के अध्यक्ष संजय जायसवाल, इन सभी ने नीतीश कुमार के सरकार के ऊपर, उनके गृह मंत्रालय के ऊपर, उनके पुलिस के ऊपर सवाल खड़े कर चुके हैं। अब इस मुद्दे पर कहीं ना कहीं एक, अ, आम चर्चा हो गई है कि नीतीश कुमार इस असहजता तक पहुंच चुके हैं कि वो कभी भी कोई डिसीजन ले सकते हैं। मध्यावधि चुनाव को लेकर भी विपक्ष काफ़ी आसान्वित है। विपक्ष को लगता है कि नीतीश कुमार अगर इसी तरह से परिस्थितियों में बने रहें तो वो सरकार गिरा देंगे। वहीं कुछ लोगों को ये लगता है कि भाजपा नीतीश कुमार को अपनी सहूलियत से कभी भी हटा देगी। इस तरह की घटनाओं को ज़्यादा बर्दाश्त कर पाना भाजपा के लिए असंभव है और भाजपा वैसे भी अपॉर्चुनिटी खोज रही है। हालांकि Bihar में एनडीए का घटक जो है वो दो ही नहीं है, चार है। हम और वीआईपी भी इस एनडीए का हिस्सा Bihar में है। कहीं ना कहीं जीतन राम मांझी नीतीश कुमार के साथ नजर आ रहे हैं। उन्होंने इस मुद्दे पर अभी तक नीतीश कुमार के खिलाफ कुछ नहीं बोला है। हालांकि वीआईपी ने अपनी चुप्पी तोड़ दी है। Mukesh Sahani, जो कि एक डेयरी प्रोजेक्ट को निरीक्षण करने गए हुए थे, Bihar के मत्स्य एवं पशुपालन मंत्री हैं, इस दौरान उन्होंने कई बातें कही। Bihar में रोजगार को लेकर प्रतिबद्धता भी उन्होंने बताई और बताया कि 20 लाख रोजगार के लिए रोड मैप और ब्लूप्रिंट बनाया जा रहा है। उन्होंने ये भी कहा कि Bihar सरकार जिस तरह से काम कर रही है इसमें और तेजी ही आएगी, खरमास बाद परिस्थितियां बदलेंगी। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि नीतीश कुमार और भाजपा की ये सरकार है ये अपने पूरे 5 साल के कार्यकाल को पूरा करेगी और जो 20 लाख रोजगार का दावा है उस दावे को सबसे ज्यादा उनके विभाग से पूरा किया जाएगा।
इन सारे बातों को अगर हम ध्यान से देखते हैं तो एक बात स्पष्ट नजर आता है कि Mukesh Sahani ने भाजपा और जदयू के बीच जो रिश्ते खट्टे हो रहे थे उसको लेकर एक ऐलान सा कर दिया है। पाँच साल सरकार चलने का मतलब है कि विपक्ष जो कयास लगा रहा है वो भी पूरे नहीं होंगे। अब ये देखना समय की बात है, आखिर समय के तहखाने में क्या है, क्या नीतीश कुमार और भाजपा की ये सरकार अपना पूरा कार्यकाल पूरा करेगी या परिस्थितियां ऐसी हो जाएंगी जैसा कि पटना में एक हाई प्रोफाइल मर्डर जो रुपेश सिंह हैं, जिनका जो पटना के इंडिगो के स्टेशन मैनेजर हैं, उनकी हत्या के बाद बन गई हैं परिस्थितियां। अगर वैसी रहती हैं तब तो नीतीश कुमार लाख प्रयत्न कर लें, Mukesh Sahani लाख प्रयत्न कर लें, परिस्थितियां इससे अलग हो सकती हैं। जो भी होगा आने वाले समय में होगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।